Hey guys, welcome to Vee J Classes. My name is Vijay Dasani. आज इस वीडियो लेसन में आपके साथ LIFE PROCESS CLASS 10th BIOLOGY का फर्स्ट चैप्टर डिस्कस करने जा रहा हूँ। ये इसका फर्स्ट पार्ट है। इसका PDF आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा और मैंने CLASS 10th के साइंस का फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी अपलोड कर रखा है, उसका भी PDF आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएंगे। ओके, तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो देखो, इधर हमारे पास जो चैप्टर का नाम है उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि what is LIFE PROCESS. ठीक है, LIFE PROCESS होता क्या है? तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर आपको बुक्स में भी मिल जाएगा, मैं भी आपको बता रहा हूँ। The basic functions, ठीक है, जो बेसिक फंक्शंस परफॉर्म करता है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, एक जीव। लिविंग ऑर्गेनिज्म मतलब जिसमें जान है, जो जीवित है, ठीक है, जो living organism basic function produce करता है अपनी लाइफ को मेंटेन करने के लिए, उसको हम बोलते हैं LIFE PROCESS. वही हमारा पूरा LIFE PROCESS है। बेसिक बोला है इधर, बेसिक, ठीक है, बेसिक फंक्शन जैसे कि हम खाना खाते हैं, सोते हैं, ठीक है, अपने को चलाने के लिए अगर हमें कोई डिजीज हो जाता है तो हम मेडिसिन लेते हैं, ये तमाम चीज़ें सारी, तमाम चीज़ें सारी किस में आती हैं? LIFE PROCESS में। ये हमारी LIFE PROCESS है। तो the basic function perform by living organism to maintain their life is called LIFE PROCESS. ठीक है, तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि लिविंग बीइंग किसे कहा जाता है, उसके करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ठीक है, उसमें क्या-क्या खूबियां होती हैं, क्या कब हम एक चीज को लिविंग थिंग बोलेंगे या लिविंग बीइंग बोलेंगे। ठीक है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। सिर्फ लिविंग करेक्ट, लिविंग के करेक्टरिस्टिक हम पढ़ रहे हैं, इधर कंपैरिजन नहीं होगा कि नॉन लिविंग और लिविंग में कंपैरिजन करना, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बस आपसे पूछा जा सकता है कि what is the, what are the characteristics of living being. ठीक है, एक जीवित होने के लिए करेक्टरिस्टिक क्या-क्या होते हैं। तो पहला आपके पास है they can move by themselves, तो वो अपने आप मूव कर सकते हैं। कोई भी लिविंग चीज है वो मूवमेंट जरूर दिखाएगी, बहुत ही एसेंशियल और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक करेक्टरिस्टिक है, एक इंपॉर्टेंट फीचर है। ठीक है, जैसे कि अगर आप बोलोगे यार ये प्लांट है, ये कहाँ मूव करता है, तो मूवमेंट इधर आप ये नहीं बोलोगे मूवमेंट आगे पीछे नहीं होता, मूवमेंट ऐसे मतलब बहुत तरीके से अगर कोई भी चीज़ बस हिल भी रही है तो वो मूव कर ही रही है, तो प्लांट का मूवमेंट अपवर्ड होता है तो वो मूव तो कर ही रहे हैं। ठीक है, जैसे कि हम आगे पीछे चल लेते हैं, ठीक है, तो इसी हिसाब से प्लांट क्या है, ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं, ग्रो तो कर ही रहे हैं वो। ठीक है, तो प्लांट मूवमेंट दिखा रहे हैं। सेकंड, दे नीड फूड। ठीक है, दे नीड फूड, उन्हें फूड चाहिए। ठीक है, अब वो फूड एयर और वाटर, ठीक है, फूड एयर और वाटर उन्हें अपने सर्वाइवल के लिए चाहिए। फूड सबके लिए अलग-अलग होगा, इधर प्लांट के लिए अलग है, एनिमल के लिए अलग है। ठीक है, एनिमल्स मींस ह्यूमन बींग्स ही एनिमल्स की कैटेगरी में ही आते हैं ना।
तो फूड हमारे लिए, हमारे फूड इनटेक करने की प्रोसेस अलग है और प्लांट्स के फूड इनटेक करने की प्रोसेस अलग है, तो ये चीज़ आपको समझनी है। एयर और वाटर, ये तीन चीज़ें तो असेंशियल हैं ही हमारे सर्वाइवल के लिए। थर्ड, दे कैन ग्रो, ठीक है, वो क्या दिखाएंगे, ग्रोथ दिखाएंगे, ग्रोथ, ठीक है। हमारे अंदर भी ग्रोथ होती है, हम भी, हमारी भी हाइट बढ़ती है, हमारी एज बढ़ती है, ठीक है, बच्चे होते हैं हम, फिर जवान होते हैं, फिर बुढ़े होते हैं, फिर मर जाते हैं। ऐसे ही प्लांट की भी एक लाइफ स्पैन होता है, वो भी एक पौधा होता है, फिर प्लांट जैसे हम बोलेंगे, फिर वो एक ट्री बन जाता है, ठीक है, वो भी बूढ़ा होता है, वो भी मर जाता है, ठीक है। Fourth, living things can respond to changes around them, ठीक है। लिविंग थिंग्स मतलब क्या, ये सेंसिटिव होती हैं, जो भी जीवित होगा वो अपने आसपास के, जो भी उसके आसपास अगर चेंज होगा तो वो उसको फील करेगा और रिस्पॉन्ड भी करेगा, ठीक है। मेरे आसपास अगर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो मैं उठकर एसी चला देता हूँ, तो ये क्या है, मैं रिस्पॉन्ड कर रहा हूँ एनवायरनमेंट को, ठीक है। ऐसे ही एनिमल करते हैं, यानी कि हम लोग एनिमल की कैटेगरी में, ऐसे ही प्लांट्स भी रिस्पॉन्ड करते हैं, उनके आसपास जो भी घटनाएं हो रही होती हैं वो सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। फिफ्थ, दे रेस्पायर। रेस्पायर मतलब इधर सीधा सा मतलब है दे ब्रेथ, ठीक है, वो सांस ले सकते हैं, सांस लेने की प्रक्रिया है, द रेस्पिरेशन है। सिक्स्थ, दे एक्सक्रीट, ठीक है, देखो जो आप इनटेक करोगे उसको आप डाइजेस्ट करोगे और डाइजेस्ट करने के बाद जो आपके काम की चीज होगी उसको आप बॉडी में एब्जॉर्ब करोगे, जो काम की नहीं होगी उसको बॉडी से बाहर फेंक दोगे, ठीक है। जो हम सुबह सुबह करते हैं, यानी कि दे एक्सक्रीट, आप चीजों को एक्सक्रीट करोगे जो आपके काम की नहीं है। जो लिविंग बीइंग होगा वो फालतू चीज अपने अंदर नहीं रखेगा, उसको बाहर निकालेगा। सेवेंथ, दे कैन रिप्रोड्यूस, और सेवेंथ इंपॉर्टेंट फीचर करेक्टरिस्टिक ये है कि हम अपने जैसा एक और जीव बना सकते हैं, उसी प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन बोल देते हैं, ठीक है। यानी कि अपने जैसा एक और यंग वन हम बना सकते हैं, ठीक है। जैसे हमारे माँ बाप ने हमें बनाया, ऐसे ही हम आगे अपने बच्चों को बनाएंगे, ये कैरी ऑन रहेगा। इसी प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं और यही एक जीव होने का प्रमाण है, यही एक जीव होने का हमारे पास क्या है, प्रूफ है। ये हम सातों चीज हम कर सकते हैं, ठीक है। और छोटे मोटे और जो भी चीज़ है वो इसी में कवर हो जाएंगी सारी, है ना। एक प्लांट भी रिप्रोड्यूस करता है, रिप्रोडक्शन वो भी करता है, और एक एनिमल भी रिप्रोडक्शन करता है। तो ये सातों पॉइंट आपको ऑन द फिंगर्स रटे हुए होने चाहिए, ओके। तो आगे बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन हमारे पास ये बहुत इंपॉर्टेंट आता है, व्हाट इज फूड, कि फूड एक्चुअली में क्या है, ठीक है। तो फूड क्या है, इसकी डेफिनेशन इधर लिखिए। It is a type of it is a type of fuel, ये एक तरीके का ईंधन है, यानी कि फ्यूल है, विच प्रोवाइड्स एनर्जी, जो कि हमें क्या देगा, ऊर्जा देगा टू ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, ठीक है। ये हमें सारे जीव, जितने भी जीव जीवित होंगे, जिनमें भी लाइफ है, उनको फूड चाहिए जो कि एक फ्यूल है उनको ऊर्जा प्रोवाइड करने के लिए। ऊर्जा मींस एनर्जी, ठीक है। चीज़ों में फ़र्क होता है, आप पावर को ऊर्जा नहीं बोल सकते, पावर शक्ति होती है, इसका टेक्निकल हिंदी टर्म। एनर्जी ऊर्जा होती है, हीट ऊष्मा होती है। तो ये चीज़ें आपको फ़र्क थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक तरीका का फ्यूल है जो कि हमें एनर्जी देगा, ठीक है। एनर्जी हमें भाई क्यों चाहिए? एनर्जी का सीधा ये आंसर है, हमें ऊर्जा इसलिए चाहिए ताकि हम अपने लाइफ के वेरियस एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर पाएँ। ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इसमें मेरी बोलने की जो एनर्जी लग रही है, ठीक है, ये सब एनर्जी है जो मैं बोल रहा हूँ, ये साउंड एनर्जी निकल रही है, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें जो आप देख रहे हो उसको दिमाग में आपको प्रोसेस करने के लिए भी एनर्जी चाहिए। एवरीथिंग, कुछ भी करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए और वो एनर्जी आपको फ्यूल प्रोवाइड करता है जो कि फूड है। इवन ड्यूरिंग स्लीप, ये एक क्लासिकल एग्जांपल लिया है कि आप ये ना सोचें कि अगर हम सोते रहें, लेटे रहें तो काय की एनर्जी, तो हमें सोते रहने में भी even during sleep we are sleeping, we are if when we are sleeping number of biological keep number of biological activities लिख लेना इधर, keep on occurring in the body, ठीक है, यानी कि बायोलॉजिकल रिएक्शन लिख लेना, एक्टिविटीज लिख लेना। जब हम सो रहे होते हैं तब भी हमारी बॉडी में बहुत सारे बायोलॉजिकल रिएक्शंस होते रहते हैं। मान लो आपने खाना खाया, खाना खा के आप सो गए, तो इसका मतलब ये नहीं है आप सो गए तो आपकी बॉडी भी सो गई, ठीक है। अगर वो भी सो जाएगी तो यू आर डेड. तो आप सो रहे हो इसका मतलब आपका ब्रेन थोड़ी देर के लिए शांत है, बट आपका जो हार्ट है वो हमेशा पंप करता रहेगा। आपने जो खाना खाया है वो आपके इंटेस्टाइन में, स्टमक में प्रोसेस्ड होता रहेगा, ठीक है। आपको नींद ही इस चक्कर में आई है खाना खाने के बाद, क्योंकि आपके बॉडी में फंक्शन चल रहा है, तो आपको इसलिए ड्राउजीनेस फील हो रहा है। तो ये चीज़ आपको समझनी है कि सोने का मतलब आपकी बॉडी एक रेस्ट पोजीशन में है, बाकी अंदर उसके काम चल रहा है और उस काम को करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए, जो कि एनर्जी अल्टीमेटली फूड से आ रही है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझनी है, ठीक है। और एक क्वेश्चन, एक चीज़ आप ध्यान रखना, हमारी बॉडी का सिर्फ एक ऐसा पार्ट है जो कभी भी रेस्ट नहीं लेता, वो है हार्ट, ठीक है। हमारा हार्ट ये पूरे लाइफ में आपके कभी भी रेस्ट नहीं लेगा। इसने अगर रेस्ट ले ली तो आप भी रेस्ट ले जाओगे, ठीक है। न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स क्या है? तो न्यूट्रिएंट्स आपको एक बात समझनी है, ये वो सब्सटेंस होंगे जो हमारे सर्वाइवल के लिए हमें ज़रूरत होगी। बेसिकली हम जो खाना खाएंगे उसमें न्यूट्रिएंट्स होंगे, आप ये समझ लो। खाना मतलब फूड जो हम इनटेक करेंगे, जो हम फ्यूल इनटेक कर रहे हैं, उसमें क्या है, न्यूट्रिएंट्स होंगे बहुत सारे। और वो न्यूट्रिएंट्स कैसे कैसे होंगे, कार्बोहाइड्रेट्स हो सकते हैं, फैट हो सकते हैं, प्रोटीन हो सकता है, ठीक है। ये आप समझो, जैसे मैंने दूध पिया तो मुझे प्रोटीन भी मिला, फैट भी मिला, शुगर की फॉर्म, कार्बोहाइड्रेट्स एक शुगर की फॉर्म आप समझ लो, ठीक है।
मैंने आलू खाया उसमें स्टार्च है, तमाम चीज़ें हैं ना। तो ये जितनी भी चीज़ें इधर लिखी हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, विटामिन्स, तमाम चीज़ें, ये सब न्यूट्रिएंट्स हैं। ये सब क्या है? न्यूट्रिएंट्स हैं। आगे न्यूट्रिशन, तो इन न्यूट्रिएंट्स को इनटेक करना यानी कि इन न्यूट्रिशन को आप बॉडी में डालना, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे, और उसका यूटिलाइजेशन भी करना, इसको हम बोलेंगे न्यूट्रिशन, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे? न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिएंट्स का इनटेक करना, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे न्यूट्रिशन। अब यहाँ से स्टार्ट होता है आपका चैप्टर और याद करने की इंपॉर्टेंट चीजें, इसलिए मैंने अभी पीछे इतनी जल्दी जल्दी थोड़ा आपको बता दिया। यहाँ से आपको चीजों को याद रखना पड़ेगा, इतना आपने सुन लिया चलेगा, ये चीजों को आपको याद रखना पड़ेगा। अब मैं थोड़ी स्पीड अपनी स्लो करता हूँ। तो देखिए, आपके पास दो तरीके के न्यूट्रिशन होंगे। न्यूट्रिशन क्या, दो तरीके के न्यूट्रिशन क्या होता है? इनटेक करना न्यूट्रिएंट्स को, ठीक है, और उनका यूटिलाइजेशन करना। अब ये कौन से दो तरीके के होंगे? एक तो होगा ऑटोट्रॉफिक, एक होगा हेटेरोट्रॉफिक, ठीक है, ये आपको समझना है। एक होगा ऑटोट्रॉफिक, एक होगा हेटेरोट्रॉफिक, हीटरोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक, जो भी आप बोलो है ना, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन, ये दोनों तरीके के न्यूट्रिशन है। देखो एक बात ध्यान रखना, वर्ड मिला के बनाए जाते हैं, जो ये दो वर्ड हैं ये मिला के बने हुए हैं, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा क्या ऑटो का मतलब आपको पता है, ऑटोमेटिक, ऑटोमेटेड, ठीक है, जितनी भी चीजें होती हैं इसका मतलब होता है सेल्फ, ठीक है, सेल्फ। आपने सुना होगा एक्टिवा में भी जो स्टार्ट होने का सिस्टम है वो एक तरीके से ऑटोमेटिक है, सेल्फ है, ठीक है, सेल्फ। आप कहते नहीं एक्टिवा में सेल्फ मार दो, तो सेल्फ का मतलब वो ऑटोमेटिक स्टार्ट होगी, बस आपको सेल्फ मारने की जरूरत है। हेटेरोट्रॉफिक, हेटेरो का मतलब होता है अदर, किसी और पे डिपेंड होना, ठीक है। तो आगे हम बढ़ते हैं, देखें ऑटोट्रॉफिक मतलब मैंने आपको बताया ऑटो का मतलब क्या होता है, सेल्फ, ठीक है, और ट्रॉफ का मतलब इधर है क्या, ट्रॉफ का इधर मतलब है न्यूट्रिशन। ऑटो मतलब सेल्फ, ट्रॉफ का मतलब न्यूट्रिशन। यानी कि इधर से एक बात तो समझ में आती है कि ये जो भी जो भी प्रोड्यूस करेंगे, जो भी इन्हें न्यूट्रिएंट्स का इंटेक करना होगा वो ये खुद की मदद से करेंगे, किसी और की मदद नहीं लेंगे, ठीक है। तो किसी और की मदद नहीं लेंगे, इसका मतलब इस कैटेगरी में हम तो नहीं आएंगे, हम नहीं आएंगे मतलब एनिमल भी नहीं आएंगे, हम एनिमल ही हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या है, the word auto means self and troph means nutrition. Okay, second point, the organism make their food from inorganic raw material. देखो ऑर्गेनिक मतलब क्या होता है, कभी-कभी छोटे-छोटे वर्ड हैं आपको हो सकता है नहीं समझ में, और उसका जस्ट विपरीत एंटोनियम होता है इनऑर्गेनिक, ठीक है, इन लगा दो इसके आगे तो इसका उल्टा बन जाता है। तो ऑर्गेनिक मतलब जिसके अंदर लाइफ है वो सारी चीज ऑर्गेनिक है, जिसमें लाइफ नहीं है, जिसमें कोई भी जीवन नहीं है वो इनऑर्गेनिक है, यानी कि मैं लिख सकता हूँ नो लाइफ। तो ठीक है, अब मैं इसे पढ़ता हूँ।
The organism make their food from inorganic raw material, यानी कि आप उनको बस CO2 दे दो, ये मैंने एग्जांपल लिख रखा है रॉ मटेरियल के रूप में, यानी कि कच्चा, कच्चा माल, आप उन्हें CO2 दे दो, आप उन्हें पानी दे दो, ठीक है, आप उन्हें सनलाइट दे दो, ठीक है, और क्लोरोफिल की प्रेजेंट में, मैं प्लांट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, CO2 दे दो, वाटर दे दो, या CO2 की जगह आप इधर लिख दो, आप इन्हें एयर दे दो, ठीक है, एयर से वो अपने आप ले लेंगे, एयर ले लो क्योंकि air is a mixture of gases, air ले लो, वाटर ले लो, सनलाइट ले लो, क्लोरोफिल की प्रेजेंस हो जाएगी, ठीक है, प्लांट की बात हो रही है, वो अपना खाना बना लेंगे, ठीक है, अपना फूड अपना फ्यूल उनके पास आ जाएगा, और इसी को हम क्या बोलेंगे, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, ठीक है। ये मोड में जो ऑर्गेनिज्म होता है वो अपना फूड अपने आप बनाता है, और ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम क्या बोलेंगे, ऑटोट्रॉफ, ठीक है, autotroph. They are called the producers of the ecosystem. अच्छा, ये प्रोड्यूसर्स होते हैं इकोसिस्टम के, ये चीज और समझनी है। प्रोड्यूसर्स मतलब एक तो होगा कंज्यूम करने वाला और एक होगा बनाने वाला। मैन्युफैक्चरर्स भी आप इन्हें बोल सकते हो, ये खाने को बनाएंगे, ठीक है, खुद भी खाएंगे दूसरों को भी खिलाएंगे। तो प्रोड्यूसर्स का मतलब क्या हो गया, बनाने वाले। खुद खाएंगे मतलब जो ये खाना बना रहे हैं वो तो खुद कंज्यूम करेंगे, ठीक है, और खुद जो ये ऑर्गेनिज्म है पूरे के पूरे या इनका कोई पार्ट दूसरे ऑर्गेनिजम्स के लिए काम में आएगा, जैसे कि हमारे एक प्लांट है, ठीक है, मान लो एक टमाटर का एक पेड़ है, वो फोटोसिंथेसिस करता है, उसको एयर मिलती है, वाटर मिलती है, सनलाइट मिलती है और क्लोरोफिल की प्रेजेंस होती है, तो वो अपना खाना खुद बना लेता है। और हम उसका एक पार्ट जो कि फ्रूट होता है, ठीक है, जो फ्रूट होता है, जो टमाटर है, उसको हम लाके हम खा लेते हैं, तो हमने एक उसका पार्ट खा लिया, ठीक है, तो उसने हमारे लिए खुद के लिए तो तैयार किया है और हमारे लिए भी तैयार किया है, तो इसलिए हम उन्हें बोल रहे हैं producers. Fourth, in this mode of nutrition organism produce its food by two type, ठीक है, तो दो तरीके से ये अपना फूड बनाते हैं। पहली तो है फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस और दूसरा है केमोसिंथेसिस। तो आपने ये तो बहुत सुना होगा और ये कम सुना होगा थोड़ा, तो ये इतना ध्यान भी नहीं देना आपको। मेन इधर फोटोसिंथेसिस है आपके पास, तो मैं दोनों का थोड़ा थोड़ा डिस्क्रिप्शन बता देता हूँ। फोटोसिंथेसिस क्या है, ठीक है, इस, देखो एक चीज बताऊं, फोटो, फोटो का मतलब क्या होता है, देखो कुछ वर्ड होते हैं जो मिलाकर बने होते हैं, आपको उनके सफिक्स पता होने चाहिए ताकि आपको आसानी रहे। तो फोटो अगर वर्ड कहीं भी आ रहा है, इसका मतलब वो नहीं है तो खींच मेरी फोटो, इसका मतलब है आपके पास प्रकाश, ठीक है, एक ये चीज ध्यान रखनी है। अगर कहीं भी टेली वर्ड आता है, टेली, ठीक है, तो इसका वर्ड होता है कोई दूर, दूर कोई चीज है, जैसे कि टेलीविजन, दूर से देखो, टेलीविजन दूर का विजन, ठीक है। टेलीस्कोप, ठीक है, दूर से आप किसी चीज को देख रहे हो, ठीक है। और भी बहुत सारे वर्ड हो सकते हैं। टेलीफोन, दूर भाष्य, अगर आपने उसकी हिंदी करी हो तो। ऐसे ही फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण, ठीक है, इसकी हिंदी ये होती है। तो फिलहाल आप यहां से समझो, यानी कि आप सनलाइट जो प्रकाश है उसकी लाइट से आपको खाना बनाना है। The process by which green plants, एक मिनट, हाँ, the process by which green plants and certain other organism transform light energy, ठीक है, लाइट आएगी एक एनर्जी की फॉर्म में, इसको आप केमिकल एनर्जी बना लोगे। During photosynthesis in green plants light energy is captured, ठीक है, and converted and use to convert water. Light energy captured होगी और इस एनर्जी का यूज क्या होगा, कन्वर्ट करने में किसको, वाटर को, CO2 को, कार्बन डाइऑक्साइड को, ठीक है, और मिनरल्स इनटू ऑक्सीजन, ठीक है, इसको oxygen and energy rich organic compounds, ठीक है, ये पता है आपको ऑक्सीजन एनवायरनमेंट में रिलीज होती है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस के कारण, तभी बैलेंस बना रहता है। हम CO2 छोड़ रहे हैं, वो ऑक्सीजन छोड़ रहे हैं, तो बैलेंस बना हुआ है। और जो एनर्जी, एनर्जी रिच कंपाउंड है, एनर्जी रिच ऑर्गेनिक कंपाउंड है, वो उनके खाने का सोर्स है, ठीक है, वो खुद कंज्यूम करेंगे, ऑक्सीजन छोड़ देंगे जो हम हम इनटेक करते हैं, ठीक है। तो ये है आपके पास फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस यानी कि लाइट एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रही है अल्टीमेटली, ऑक्सीजन और एनर्जी रिच ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में, ठीक है। अब एक नजर आप इस पे भी डाल दो, chemosynthesis not important but still इधर एक छोटी सी डेफिनेशन लिखी है, आप उसको पढ़ लोगे तो आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा। कुछ नॉन ग्रीन प्लांट्स, ठीक है, जो हरे नहीं है, like sulphur and iron bacteria, ठीक है, आप नेट पे जाके इसे प्लीज जरूर सर्च करें, इसकी इमेजेस देखें तो आपको अच्छी तरह क्लियर होगा। कुछ इमेजेस यहाँ पे कॉपीराइट के चक्कर में मैं दिखा नहीं सकता। Make use of chemical energy, ठीक है, ये केमिकल एनर्जी का यूज करते हैं और ऑर्गेनिक कंपाउंड बना लेते हैं, ठीक है, इसमें लाइट वाइट का कोई चक्कर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, तो आपके पास एक वर्ड है हेट्रोस, ये इस, इसका मतलब होता है अदर, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है, यानी कि दूसरा, कोई दूसरा। ट्रॉफिक मतलब आपको पता, ट्रॉफी मतलब न्यूट्रिशन, यानी कि मैं ऐसे ही आपको बता दे रहा हूँ, डेफिनेशन तो आपको रटने वाली चीज होती है, पर आपको मतलब जब तक नहीं समझ में आएगा साइंस पढ़ने का कोई भी सेंस नहीं है। इसका मतलब ये है कि ये दूसरों पर निर्भर होंगे अपने खाने के लिए। इसका मतलब इनके पास कोई ऐसी टेक्निक नहीं है, जैसे कि अपने ऊपर ले लो, ये हम लोगों की कैटेगरी है कि अगर आपको मैं CO2 दे दूं, वाटर दे दूं, तो आप बना के दिखा दो खाना अपने लिए और दूसरे के लिए भी, नहीं बना पाओगे, ठीक है। आपको मैं एक मैगी का पैकेट दे दूं, उससे बना लोगे, ठीक है, जोक्स अपार्ट। तो heterotrophic nutrition is that mode of nutrition in which an organism, ठीक है, एक जीव Can not make, नहीं बना सकता, इट्स ओन फूड, अपना खाना, from simpler inorganic material. Simpler inorganic material यानी कि एक ऐसे मटेरियल जिसमें जीवन नहीं है, like carbon dioxide, water, and depends on other organism for its food. ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर उन्हें मिल जाए तब भी वो कुछ नहीं कर सकता और अपने खाने के लिए दूसरों पर निर्भर रहता है, दूसरों पर निर्भर रहता है, इसलिए वो हो जाता है कंज्यूमर। ठीक है, चीजों को कंज्यूम करने वाला, प्रोड्यूस नहीं करेगा कुछ, हम कुछ नहीं बना सकते। ठीक है, हमारे पास कोई ऐसा आर्ट नहीं है कि हम कुछ बना सकें, पर हम खा जरूर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए हम हो गए कंज्यूमर। आगे अब एक क्विक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, ठीक है, जो कि आपके बहुत काम का है। क्विक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। देखो, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन और हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। तो पहला, it occurs in green plant, तो ऑटोट्रॉफ किसमें होगा? हरे पौधों में होगा, क्योंकि वो सारे क्लोरोफिल्स की प्रेजेंस, क्लोरोफिल की प्रेजेंस में क्या कर सकते हैं? फोटोसिंथेसिस। ठीक है, फोटोसिंथेसिस। हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या होगा? It occurs in animal and non green plants. Animal means human being also, है ना, तो एनिमल्स में हो सकता है और नॉन ग्रीन प्लांट में हो सकता है। सेकंड, सेल्फ मैन्युफैक्चर्ड, यानी कि जो खाना होगा, जो न्यूट्रिशन होगा, वो खुद से बनाया हुआ होगा। और हेटेरोट्रॉफ में क्या होगा भाई? पका पकाया चाहिए, ready made food is obtained from plant and animal. तो हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास देखो दो ही चॉइस होती है, या तो हम जानवर खा जाते हैं, मांस, नॉन वेजिटेरियन, या तो हम क्या करते हैं, सब्जियां खाते हैं डेली लाइफ में। तो हम क्या हो गए, ऑब्टेन कर रहे हैं, या तो प्लांट खा लो, सब्जी, या फिर जानवर खा लो। थर्ड, ये होते हैं प्रोड्यूसर, पता है, और ये क्या होते हैं, कंज्यूमर, पता है। Ingestion and digestion is absent. तो इंजेशन, इंजेशन का मतलब होता है खाना उठाया, मुंह में डाला, अंदर गया, ठीक है, स्वेलो किया, तो ये प्रोसेस होती है इंजेशन। और डाइजेशन मतलब क्या होता है, उस खाने में से जरूरी चीजों, खाने को पचाना और जरूरी चीजें एक तरफ करना, वो होता है डाइजेशन। फिलहाल के लिए ऊपर ऊपर से आप ऐसी डेफिनेशन समझो। और ये ऑटोट्रॉफ में होता है एब्सेंट, पर हमारे अंदर इंजेशन, डाइजेशन, एब्सॉर्प्शन, एक्सक्रीशन, ये असेंशियल स्टेप्स होते हैं हेटेरोट्रॉफ न्यूट्रिशन में। हम उसको पहले खाएंगे, फिर उसको पचाएंगे, फिर उसमें से काम की चीज को एब्जॉर्ब करेंगे और बेकार की चीज को एक्सक्रीट करेंगे, और ये हो जाएगा हेटेरोट्रॉफ न्यूट्रिशन कंप्लीट। ठीक है, तो ये चीज आपको समझनी है, डिफरेंस है। ठीक है, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज एग्जाम में इसके आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, टाइप्स ऑफ हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, इसके कितने प्रकार हो सकते हैं। ठीक है, तो इसके तीन प्रकार हो सकते हैं, सेप्रोफाइटिक, ठीक है, या सेप्रोफाइट, पैरासाइट और होलोजोइक। ठीक है, ये तीन चीजें आपको समझनी है। तो आगे बढ़ते हैं।
एक एक चीज मैं आपको बता दूं, सेप्रो ये आपका वर्ड निकला है रोटन, इसका मतलब रोटन होता है, ग्रीक वर्ड्स होते हैं कुछ। रोटन मतलब आपको पता है सड़ा हुआ, ठीक है, रोटन्स या रोटन, ठीक है। तो saprophytic organism fed feed on dead and decomposing organism, ठीक है, ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म पे ये फीड कराए जाते हैं, यानी कि अपना खाना ढूंढते हैं किस पे, जो सड़ चुके हैं और जो मर चुके हैं, ठीक है। एंड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है, और जो सड़ रहा है ऑर्गेनिक मैटर जैसे कि wood, leather, rotten leaves etcetera, ठीक है। ये क्या करते हैं, जैसे कि कोई एक लकड़ी है, वुड है, ये सड़ चुकी है, तो ये सड़ी किसी कारणवश होगी, पानी में हो गई, किसी में हो गई, फूल गई, तो इस पे चिपक कर ये अपना खाना ढूंढते हैं, इस पे चिपक कर ये अपना खाना ढूंढते हैं। जैसे कि आप एक बाहर ब्रेड का टुकड़ा फेंक दो, ठीक है, उस पर उस पर आपको फंगस दिखने लगेगी, ठीक है, जब वो ब्रेड सड़ रही होगी तभी हम बोलते हैं ब्रेड सड़ गई, ठीक है। जनरली आपने देखा होगा जब आप पाव भाजी खाते हो तो पाव के पैकेट लेकर आते हो, उसको पीछे से घुमा के देख, देखना चाहिए हमेशा। अगर पीछे आपको ग्रीन ग्रीन वाइट वाइट कुछ दिखता है, जनरली वो वाइट वाइट दिखता है, तो आप कह देते हो भाई ये खराब है पैकेट, तो उस पर फंगस चढ़ गया। आप खराब उसे तभी कह रहे हो क्योंकि वो सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन में आ गया, वो उसे फंगस खा रही है, फंगस खा रही है, इसका मतलब वो सड़ चुका है। अगर वो सड़ा नहीं होता तो फंगस उसे नहीं खाती, क्योंकि वो फंगस का खाना है। तो इसीलिए हम उसे सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन बोल रहे हैं, क्योंकि ये सड़े हुए को अपना फूड बनाती है, फेड करती है, ठीक है, उस पर फीड करती है। तो they release hydrolysing enzymes on the substance, ये क्या करते हैं, उस सड़े हुए पे हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम्स, कुछ ऐसे एंजाइम्स डालते हैं, ठीक है। वो एंजाइम्स क्या करते हैं, ब्रेक डाउन करते हैं उस फूड मॉलिक्यूल्स को इनटू सिंपलर वंस, यानी कि उनके खाने लायक बनाते हैं, ठीक है। उस पर आप ये समझ लो, जैसे हम खाना खाते हैं तो हमारे जो ग्लैंड है, सलाइवरी ग्लैंड है, वो भी एंजाइम रिलीज करती है, यानी कि हमारा डाइजेशन हमारे माउथ से स्टार्ट हो जाता है, एंजाइम रिलीज रिलीज करती है और उसको सिंपलर फॉर्म में बनाती है जिसको हमारी बॉडी पहचानती है, ठीक है। तो ऐसे ही ये इस सड़े हुए मटेरियल को इस पे एंजाइम रिलीज करके क्या करते हैं, इस कॉम्प्लेक्स फूड को जो इनकी बॉडी इंटेक नहीं कर सकती उसको सिंपलर फॉर्म में बना देते हैं जो इनकी बॉडी इंटेक कर सकती है। Then these are then absorb by saprophytes, ठीक है, और ये तब एब्जॉर्ब किए जाते हैं। तो आप एक चीज देखो, जब हमने कोई चीज खाई तो हमारे बॉडी के अंदर उसका डाइजेशन हुआ, और फिर जो हमें चीज नहीं एब्जॉर्ब करने लायक हुई उसका हमने एक्सक्रीशन कर दिया, उसको बाहर निकाल दिया। तो ये जो सारी प्रोसेस थी हमारी बॉडी के अंदर हुई। हम कभी ऐसा नहीं करते, हमें एक आलू दिखा, भाई इसमें से स्टार्च निकाल लो और ऐसे खा लो, बाकी हटा दो, अब तो कुछ निकलेगा ही नहीं, बॉडी में चला गया स्टार्च। तो ऐसा नहीं होता, हम पूरा आलू या कोई भी चीज़ उसे खाते हैं, डाइजेस्ट करते हैं, उसकी काम की चीज़ को एब्जॉर्ब करते हैं और फालतू चीज़ को एक्सक्रीट करते हैं। पर ये क्या कर रहे हैं, ये पहले से ही उसको अपने काम का बना ले रहे हैं, बाहर डालकर, उसमें एंजाइम बाहर ही रिलीज कर कर, और फिर उसको इनटेक कर रहे हैं, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल डाइजेशन। डाइजेशन तो हो रहा है पर एक्सटर्नल हो रहा है, है ना। तो एग्जाम्पल क्या है, फंगी, इसका प्रोनाउंसिएशन फंगी होता है, ठीक है। और मैं एक चीज बता दूं, ये प्लूरल है, ठीक है, प्लूरल है। कुछ वर्ड में एस या ई एस लगा के नहीं बनता सिंगुलर प्लूरल, तो थोड़ी सी आपको नॉलेज होनी चाहिए। फंगी, अगर इसके आगे अगर आपको इज या आर लगाना है तो आप आर लगाओगे। इसका सिंगुलर ट्रांसलेशन, अगर सिंगुलर में अगर मैं इसे कन्वर्ट करूँ तो वो होगा फंगस, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और बहुत सारे बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया भी प्लूरल होता है। आपने बुक्स में देखा होगा बैक्टीरिया आर, पर कभी आपने सोचा नहीं बैक्टीरिया के आगे आर क्यों लगा हुआ है। तो बैक्टीरिया के आगे आर इसलिए लगा हुआ है क्योंकि बैक्टीरिया इज प्लूरल, ठीक है। बैक्टीरिया क्या है, प्लूरल है। और अगर इसका सिंगुलर बनाना है तो वो हो रहा है बैक्टीरियम, ठीक है। कुछ ऐसे वर्ड होते हैं तो आपको ध्यान रखना चाहिए, दोनों ही क्या है, प्लूरल है। तो इसके सेप्रोफाइट्स के एग्जाम्पल क्या हैं, फंगी एंड बैक्टीरिया, ओके। आगे बढ़ते हैं, पैरासाइटिक, एक न्यूट्रिशन का और हमारे पास हेटरोट्रॉफ में दूसरा टाइप ये है कि वो हो सकता है parasitic. In parasitic nutrition an organism lives on और inside another living organism and derives its food. तो आपके पास ये एक ऑर्गेनिज्म है और ये रहा पैरासाइट, एक पैरासाइट, तो ये इस बॉडी पर हो सकता है ऊपर चिपक जाए, हो सकता है इसके अंदर घुस जाए अपना खाना निकालने के लिए और जीवित रहे, ठीक है। तो आपने देखा होगा जैसे मच्छर होते हैं, मॉस्किटोज होते हैं, वो हमारे ऊपर चिपक जाते हैं, ठीक है, सक करते हैं, मॉस्किटो बाइट होती है, ठीक है, और बीमारियां भी फैलाते हैं कई सारी, हमसे ब्लड ले जाते हैं अपने खाने के रूप में, ठीक है। तो इस तरीके से होता है। तो वो अपने हमारे यहाँ पर रहते हैं, अंदर नहीं चले जाते। कुछ ऐसे होते हैं जो अंदर भी चले जाते हैं, लाइक आप कह सकते हो बहुत से ऐसे वायरस भी होते हैं जो अंदर चले जाते हैं ना। तो आपके पास क्या है, जो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो इन, जो ऑन ऊपर रहें और इनसाइड रहें दूसरे ऑर्गेनिज्म की बॉडी पर और अपना खाना निकालते रहें वहां से। The organism derives food from the other living organism is called parasite. और इन ऑर्गेनिजम्स को हम क्या बोलते हैं, पैरासाइट। इस मोड को हम बोलते हैं पैरासाइटिक न्यूट्रिशन, दोनों में फर्क समझना। And the organism from whom food is derived, और जो ऑर्गेनिज्म बेचारे से फूड लिया जा रहा है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं होस्ट, ठीक है। जब मॉस्किटो हमारे ऊपर आके बैठता है तो आप उसे बोलना हमारे पास पैरासाइट बैठा हुआ है हमारे ऊपर, ठीक है, और हम क्या हैं, होस्ट, ठीक है, हम खाने का एक प्रकार हैं, ठीक है, इसलिए हमसे वो ले रहा है। तो host can be a plant और एनिमल, तो होस्ट एक प्लांट भी हो सकता है, ठीक है, किसी पौधे के ऊपर भी बैठ सकता है पैरासाइट, और एनिमल भी हो सकता है, लाइक हम भी हो सकते हैं और जानवर भी हो सकते हैं और कोई। The parasite that cause disease in the host is called पैथोजन, अ पैथोजन, ठीक है। तो ऐसा पैरासाइट जो बीमारी कर दे उसको हम बोलेंगे पैथोजन। लाइक मैं एक एग्जांपल दे दूं, जैसे आप अभी तो बहुत फेमस चल ही रहा है कोरोना वायरस, एक और आप चीज बोल सकते हो जैसे कि एक मॉस्किटो होता है एडीस इजिप्टी, ठीक है, आ, या फिर आप और भी बोल सकते हो एक सीसी फ्लाई करके होती है, ये बीमारियां फैलाती हैं। एडीस इजिप्टी पता है डेंगू फैलाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ये पैथोजेंस हैं, ये खाना तो ले ही जाते हैं, अपना फूड तो ड्राइव कर रहे हैं, हमें बीमारी देके चले जाते हैं ना। तो पैरासाइट में भी आप दो तरीके के पैरासाइट याद कर लो, एक होते हैं एक्टो और एक होते हैं एंडो, ठीक है। एक्टो मतलब एक्सटर्नल और एंडो मतलब इंटरनल। तो एक्टो क्या होंगे, ये हमारी बॉडी से बाहर ही रहेंगे, लाइक मॉस्किटो, बेडबग एटसेट्रा, ठीक है। और एंडो मतलब हमारी बॉडी के अंदर घुस जाएंगे, लाइक वायरस, बैक्टीरिया और राउंड वॉर्म एटसेट्रा, ठीक है। वायरस क्लासिकल एग्जांपल लेटेस्ट चल रहा है, आपको पता है, कोरोना वायरस बॉडी के बाहर नहीं बैठता, अंदर चला जाता है, ठीक है। तो ये बॉडी के अंदर रहेगा, हमसे खाना भी लेता रहेगा और हमें बीमारी भी देता रहेगा, ठीक है। और बैक्टीरिया आपको पता है, जैसे कि एक बीमारी होती है, मेरे को हो चुकी है टाइफाइड, ठीक है, टाइफाइड ये कंटेमिनेटेड वाटर पीने से हो जाती है, उसमें बैक्टीरिया रहता है, ठीक है, या कंटेमिनेटेड फूड आपने खा लिया, गंदा खाना खा लिया, तो उसमें ये बैक्टीरिया रहता है, ठीक है, सेल्मोनेला टाइफाई बोलते हैं इसे, उसमें ये रहता है और आपकी बॉडी के अंदर चले जाता है, इंटेस्टाइन में जाके बैठ जाता है और एक महीने तक आप बहुत बीमार रहते हैं, तो ये भी पैथोजन है, ठीक है। और राउंड वॉर्म्स वगैरह एटसेट्रा काफ़ी सारे होते हैं, ठीक है। बाकी आप इस पर खुद भी रिसर्च कर सकते हो। और एक आपके पास है होलोजोइक, ठीक है, लास्ट है एक होलोजोइक। होलोजोइक न्यूट्रिशन में क्या होगा, holozoic nutrition means feeding on solid food, यानी कि आप सॉलिड फूड पर फीड करोगे, ठीक है, ठोस खाने पर। The food may be whole plant और होल एनिमल और इट्स पार्ट। तो खाना क्या हो सकता है, हो सकता है आप पूरा का पूरा पौधा खा जाओ, हो सकता है आप उसका कुछ पार्ट खाओ, हो सकता है आप पूरा का पूरा जानवर खा जाओ, हो सकता है आप उसका कुछ पार्ट खाओ। तो ये होता है होलोजोइक। अब इसके चार प्रकार हैं आपके पास, हमने एक कैटेगरी बना रखी है क्योंकि कोई हो, कोई एनिमल खा रहा है, कोई प्लांट खा रहा है, कोई कह रहा है मैं दोनों खा रहा हूँ, कोई कह रहा है मैं दोनों नहीं खा रहा हूँ। तो इस पे हमने क्या किया, एक फोर कैटेगरीज बना ली, भाई अपने अपने हिसाब से एडजस्ट कर लो। तो हर्बीवोर आपने सुना होगा, हर्बीवोरस, कार्निवोरस, ओमनीवोरस, ठीक है। तो हर्बीवोरस क्या है, हर्ब, आप हर्ब से ही समझ गए होंगे, पौधे हो गए, ठीक है। Herbivorous means these animals fed only, अब ये मत सोचना ह्यूमन बीइंग क्यों नहीं लिखा, ह्यूमन बीइंग एनिमल में ही है, बार बार मैं कह चुका हूँ। These animal fed only on plant, यानी कि जो सिर्फ पौधा खाएगा, जो सिर्फ और सिर्फ ग्रीन वेजिटेबल्स खाएगा, वही हर्बीवोरस होगा। ओके, तो इसके एग्जाम्पल क्या है, हॉर्स, डियर, ठीक है, गोट एंड एटसेट्रा, ठीक है, बहुत सारे हो सकते हैं, बहुत सारे एलिफेंट वगैरह सो ऑन। तो आप ये सोच रहे होंगे इसमें ह्यूमन बीइंग को क्यों नहीं रखा, वो मैं बताऊंगा। तो जो आप, और आप इसमें काउ भी लिख सकते हो, जो सिर्फ हरे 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 फल सब्जी ये सब खाएगा, प्लांट खाएगा, वो हर्बीवोरस होगा। ओके, ठीक है। और एक कैटेगरी आपके पास कार्निवोर्स। कार्निवोर्स क्या होंगे? Carnivores these animal fed on the flesh of other animal, ये दूसरे जानवर को खाएंगे, ठीक है, दूसरे जानवर को खाएंगे, सिर्फ मांस खाएंगे, lion, tiger, fox and etcetera, ठीक है, ठीक है। वैसे देखो मैं आपको एक चीज बताऊं, हर्बीवोर और कार्निवोर्स में आपको एक फर्क मैं बता देता हूं जानवरों में, ठीक है। सिर्फ ह्यूमन बीइंग एक इसका एक्सेप्शन बन जाता है। कोई भी अगर जानवर अगर आपको पानी मुंह से पीता हुआ दिखे, मुंह से इन द सेंस टंग का नहीं यूज करे, डायरेक्ट मुंह डाल दे, जैसे गाय को कभी पानी पीते हुए देखना, बंदर को कभी पानी पीते हुए देखना, गोट को पानी पीते हुए देखना, टंग का यूज ना करे तो वो एक ग्रीन वेजिटेबल पे फेड फीड होने वाला एक एनिमल है, यानी कि हर्बीवोर है। अगर कोई जानवर, अगर कोई जानवर टंग से पानी पी रहा है, जीभ से पानी पी रहा है, तो वो कार्निवोर है, वो एक मांसाहारी है। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है। अब एक कैटेगरी एक होती है omnivores. These animals feed on both plant as well as animal, ठीक है। तो ये पौधे भी खा सकते हैं, ये मांसाहारी भी हो सकते हैं, ये जानवर भी खा सकते हैं, लाइक हम लोग, ठीक है। इसमें ह्यूमन बींग्स आते हैं, पिग, मैन, बेयर एटसेट्रा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम क्या करेंगे, हम प्लांट भी खाएंगे और हम चिकन तंदूरी भी खाएंगे। तो ये चीज आपके पास होती है ओमनीवोर्स, इसलिए हम इस कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। तो आपसे मैंने ये बोला था herbivores plant, carnivores flesh of other animal, omnivores both, ठीक है, मिक्सचर। अब एक आपके पास है कैरियन फेडर्स, ठीक है, कैरियन फेडर्स। तो ये आपको पता होना चाहिए, carrion feeders, sorry my bad, carrion feeders. तो ये आपके पास कैसे होते हैं, these animals feed on dead animals and are called scavengers, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं, स्केवेंजर्स कहलाते हैं। वल्चर, क्रो, हाइनास, ठीक है, कुछ इसके एग्जाम्पल होते हैं। ये क्या करते हैं, ये बोलते हैं कि हम खाएंगे तो जानवर, पर जब वो मर जाएगा, ठीक है, जब वो मर जाएगा तब खाएंगे, हम जीवित नहीं खाएंगे। तो कभी भी आप देखना, या वो सड़ रहा होगा, कभी भी आप देखना कि जो क्रो होता है वो जब कोई लाश हो, कभी आपने देखी हो, तो वो उस लाश को आकर धीरे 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 खा जाते हैं, ठीक है। तो ये स्केवेंजर्स होते हैं, स्केवेंजर्स, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। स्केवेंजर्स हमारे नेचर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इमेजिन नहीं कर सकते अगर ये नहीं हो तो हमारी अर्थ का क्या हाल हो, ठीक है। तो आधा कूड़ा करकट तो यही खा जाते हैं।
कोई एक लाश है जंगल्स में, आप समझते हो कोई अगर जानवर मर जाते हैं तो कोई उठाने नहीं जाता, तो ये खा जाते हैं उसे। तो ये आपने चार कैटेगरी पढ़ी और आपको अब समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा कि हेटरोट्रॉफ के भी हमने कितने एग्जाम्पल देख लिए, ठीक है। पैरासाइटिक होता है, होलोजोइक होता है, सेप्रोफाइट होता है। तो ये तरीका इससे आपको समझ के पढ़ना है। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो। और ये मेरा नंबर है eight two double six nine two seven five nine two, इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। मैथ्स वगैरह के क्वेश्चन जो भी आपको पूछना है पूछ सकते हो, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना चैनल को प्लीज़ ना भूलें। तब तक के लिए this is Vijay signing off. Okay, tata, bye bye, thank you, have a nice day.